क्लास फोर सब्जेक्ट इंग्लिश वर्क बुक चिल्डरेंड, लेट्स कांटिन्यू रीडिंग चैप्टर शीक्स मैन्स बेस्ट फ्रेंड डॉग्स की वाज ओवर इट्स मास्टर्स हाउस, एडॉग्स की वेरी यूश्फुल इन कैचिंग थीफ्स एंड क्रिमिनल्स लॉग्स की वेरी अपने मास्टर के प्रती मालिक के प्रती लॉयल और फेथ्फुल भी होते हैं जैसे की एक फ्रेंड अपने फ्रेंड की हैल्प के लिए आवसकता के समय पर हमेशा तयार रहता है वैसे ही उसका डॉग भी होता है वै अपने मालिक को नुकसान पहुँचने से पहले अपनी जान देने को तयार रहता है डॉग्स अपने मास्टर के प्रती जान देने में भी जाने जाते हैं जो डॉग होते हैं अगर उनका मास्टर मर जाता है तो वो भी उनके ग्रीफ में अपनी जान दे देते हैं वन एक्जेंपल कैन बी दा स्टोरी ओफ ए डॉग नेम्ड हैचिको हैचिको नाम की स्टोरी इसी प्रकार का एक उधारन है इट वाजे जैपनीज अकिता डॉग रिमेंबर्ड फॉर इट्स रिमार्केबल लॉयल्टी तो इट्स मास्टर फॉर हूम इट कांटिनूट तो वेट फॉर ओवर नाइन इयर्स इवन आफ्टर ही हैड डाइड इट वाजे जैपनीज अकिता डॉग यह एक जैपनीज अकिता डॉग की स्टोरी है जो की बहुत ही ज़दा जानी चाती है क्योंकि जो वो डॉग जो डॉग था वो अपने मास्टर की नौ वर्सों तक 9 वर्षों तक उसका वेट करता रहा Even after he had died कि वह मर चुका था People saw it waiting every evening at the train stations without fail लोगों ने देखा कि वह प्रतिदिन शाम्पू train station पे जाकर अपने माली का वेट करता था Though its master had died while at work जबकि उसका master work करते समय मर गया था During its lifetime अपने जीवन काल में Hachiko was held up in Japanese culture as an example of loyalty and fidelity Hachiko story जो है Hachiko की story Japanese culture में loyalty और faithfulness का उधारण है Well after its death उसकी मृत्यों के बाद It continues to be remembered in worldwide popular culture Worldwide popular culture में दुनिया के प्रसिद्ध संस्कृती में यह जाने जाती है With statues, movies, books and appearance in various media Media, statues, movies और books के माध्यम से Hachiko की stories को हमेशा याद किया जाता है प्रस्टियों के यह जाता है